सो गाइस ये है आज का मौसम हमारे कानपुर का। बहुत प्यारा मौसम हो रहा था, अप्रोक्स सिक्स ओ क्लॉक हो रहे थे। बहुत अच्छा लग रहा था ऐसा मौसम में, तो चाय और पकौड़े खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा चलो आज यही बनाते हैं और आप सबके साथ शेयर करते हैं। और ये पकौड़े मिक्स वेजिटेबल्स के हैं, आपके पास जितनी भी सब्जियां हों आप इसमें डाल सकते हैं। तो आइए देखते हैं मैंने कैसे बनाया। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे and welcome back to my channel. तो यहाँ पर मैंने लगभग एक कटोरी पोहा लिया, उसको अच्छे से वॉश करके थोड़ी देर फूलने के लिए रख दिया। अब यहाँ पर हमारे पास जितनी, आपके पास जितनी भी वेजिटेबल हो आप इसमें डाल सकते हो। मेरे पास जो जो थी आप देख सकते हो, गाजर, शिमला मिर्च, एक मैंने टमाटर लिया, प्याज लिया, पत्ता गोभी ली। ये मैंने आध, ये पूरा लिया है लेकिन मैंने इसको थोड़ा ही यूज़ किया था। और अगर आपके पास गोभी हो डाल सकते हैं, बीन्स हो आप डाल सकते हो। लास्ट में मैंने लौकी भी ली थी, मुझे याद नहीं था मेरे पास लौकी है तो मैंने लास्ट में मैंने लौकी भी ले ली थी। तो यहाँ पर हम सारी चीज़ों को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने प्याज को चॉप कर लिया लंबा लंबा, गाजर को मैंने यहाँ पर घिस लिया है और आलूओं को भी हमें अच्छे से ग्रेट कर लेना है। और यहाँ पे शिमला मिर्च को हम बिल्कुल लंबा लंबा कट करेंगे जैसे हम चाउमीन में डालते हैं। और यहाँ पे जो हम टमाटर ले रहे हैं उसके हम बीज हटा देंगे, इनको भी हम लंबा लंबा कट कर लेंगे, बिल्कुल पतले पतले हमें इनको लंबे लंबे शेप में कट कर लेना है। अब यहाँ पर हम जो पत्ता गोभी लेंगे उसको भी हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो आप एक बार इन पकौड़े को ज़रूर बना कर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और इसमें आप सबसे अच्छी बात है कि इसमें बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे। बच्चे अगर देखते हो कि सब्जियां खाने में बहुत नानुकुर करते हैं तो आप उनको इसमें इन पकौड़ों में बहुत आसानी से उनको खिला सकते हैं और उन्हें पता भी नहीं चलेगा। और आप चाहें तो शिमला मिर्च जो मैंने लंबे लंबे कट किए हैं ना, आप उनको ग्रेट कर सकते हो, मतलब चॉपर में आप चॉप भी कर सकते हो, जो जैसे आप डालना चाहें आप वैसे डाल सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से घिस लिया था और जिनको मुझे लंबे लंबे कट करने थे उनको काट लिया। अब इनको मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया सारी चीज़ों को। और यहाँ पर देख सकते हैं जो पोहा है उसका पानी भी मैंने यहाँ पर निकाल के और उसको भी मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर रही थी। यहाँ पर मेरी बेटी, मैं वहाँ पर थोड़ा सा काम करने में बिज़ी हो गई तो ये आगे कैमरे में बातें करने के लिए अब मुझसे बोलती है मम्मा मैं हेलो हाय बोल लूँ, तो मैंने कहा हाँ बोल लीजिए। <laughs> जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने लौकी भी ली, मुझे पहले नहीं पता था, मैंने फ्रिज में देखा कि लौकी भी है तो मैंने सोचा लौकी भी डाल लेते हैं। इसको भी हम अच्छे से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे और छोटे बड़े कोई भी ग्रेटर चलेगा, आप ले सकते हैं। यहाँ पे बाउल मेरा इतनी सारी वेजिटेबल्स हो गई थी, बाउल मेरा छोटा पड़ गया था तो यहाँ पर मैंने प्लेट में सारी वेजिटेबल्स को ट्रांसफ़र कर लिया। अब यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच चावल का आटा यूज़ करूँगी और अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप मक्के का आटा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच बेसन डाला और इसमें अब हम सारे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अजवाइन डाली एक चम्मच और इसके बाद मैंने हींग डाली आधी चम्मच और यहाँ पर मैंने चाट मसाला डाला, जीरा पाउडर डाला और यहाँ पर मैंने पाव भाजी मसाला डाला और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाला, ब्लैक सॉल्ट डाला, थोड़ी सी काली मिर्च डाली और यहाँ पे ब्लैक पेपर डाला और ये थोड़ा सा मैंने कसूरी मेथी को हाथ में घिस के और इसमें डाल दिया। अब सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपको मिलाना है। जितने भी मसाले हमने यूज़ किए हैं वो हमारे सारे वेजिटेबल्स में मिल जाए तब तक आपको इसको मिक्स करना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर हम एक कढ़ाई रखेंगे। मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। आप पकौड़े बन रहे हैं तो यहाँ पर चाय तो बनना है, तो मैंने साइड में चाय चढ़ा दी थी। एक चम्मच दूध रखा, उसमें एक चम्मच चीनी और चाय पत्ती डाल के रख दिया। अब यहाँ पर मैं पकौड़े की शेप में नहीं बना रही हूँ, मैं टिक्की की शेप में बना रही हूँ। बहुत इजीली ये बन जाएंगे क्योंकि इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाला है, क्योंकि ऑलरेडी हमारी जितनी भी सब्जियाँ हैं उसमें पानी छूटेगा, तो आपको इसमें पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं करना। बस हाथ को ग्रीस करिए, जिस भी शेप में आपको ये पकौड़े बनाने हैं आप उस शेप में बना सकते हैं। मैं टिक्की के शेप में बना रही हूँ, आप किसी भी शेप में बना सकते हो। तो बस इसी तरीके से हम सारे टिक्कियों को हमने तैयार कर लिया। जो हमारी टिक्की है वो हम बहुत स्लो गैस में हम सेकेंगे क्योंकि इसमें हमने चावल का आटा यूज़ किया है, तो हमें बहुत स्लो गैस में, मीडियम स्लो गैस में आपको सेकना है और अच्छे से क्रिस्पी होने तक इनको सेकते रहना है। जितनी क्रिस्पी होने तक आप सेकेंगे उतना ही आपको इसमें टेस्ट आएगा। जब तक ये हम मेरे बन रहे थे तब तक मैंने वहाँ पे उबाल आ गया था मेरी चाय में, उसमें मैंने अदरक ग्रेट करके डाली, इलायची डाली। इलायची को मैं कूट के नहीं डालती हूँ, आप देख सकते हैं इधर तब तक मेरे पकौड़े बन के तैयार हो गए थे। ये टेस्ट में इतने अच्छे थे, सबको घर में इतने पसंद आए कि मैं आपको बता नहीं सकते। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत पसंद आए। अगर आपको पसंद आए ना तो प्लीज़ एक बार लाइक शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी चाय भी रेडी, पकौड़े भी रेडी है, तो आप भी बनाइएगा, एंजॉय करिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care all of you.